तो हम D9 चार्ट में राहु की विपिन भाव में प्लेस्मेंट के बारे में बात कर रहे थे इस वीडियो में बात करेंगे अगर आपका राहु D9 चार्ट में 11 भाव में इस्तित हो तो राहु यहां आपको क्या-क्या रिजल्ट दे सकते हैं यारवे भाव में राहू है तो आप marriage होने के पस्चाथ आर्थिक परगत्ती बहुत ही ज्यादा करेंगे अपने जीवन में, इसके साथ आप अपने family, friends या relatives में बहुत ज्यादा पैसे वाले हो सकते हैं, धन्वान हो सकते हैं, इससे आपकी reputation बहुत अधिक बढ़ेगी. यहां राहू का इस्तित होना यह दिखाता है कि आपके पास बहुत सारे income sources हो सकते हैं, लेकिन कोई न कोई एक बहुत बड़ा income source आपके पास होगा, इसके साथ साथ आप अपना जो investment decision है वो काफी बहुत ही अच्छे से source समझ के लेंगे, और काफी पैसा earn करेंगे, तो आपका जो investment है वो आपके लिए वरक करेगा, major रूप से यहां अगर राहू है तो, इसके साथ यह जात तक ऐसे होते हैं, जो हमेशा अपने partner को बहुत अधिक पसंद भी करते हैं, और उनसे बहुत ज़्यदा लगाव रखते हैं, तो एक बहुत ही कुसाल जीवन जीने के आपकी सं करें, या वो कोई ऐसा काम करें, जिससे वो कोई business type का काम कर सकता है, कोई भी ऐसा business कर सकता है, जिसमें ज्यादा से ज्यादा clients हो उसके पास और उसकी अपने business के वज़े से भी popularity हो सकती है, राहू का 11 भाव में इस्तित होना, कभी-कभी आपके लिए विश्वास गहत का कार लेकिन आपको आपके जो बहुत close लोग हैं, आपके जो friends लोग हैं या आपके जो relatives हैं, वही कभी-कभी आपको दोखा दे सकते हैं, तो यहाँ पे सबसे ज्यादा problem अगर आपको आएगी, तो आप जिनके उपर सबसे ज्यादा trust कर रहे हैं, या जो आपके सबसे ज्यादा आत्मिक रूप से close हैं, उनके साथ ही आएगी, इसके साथ रहू यहाँ इस्तित है, तो आपको काफे ज़्यादा obsession देता है धन कमाने के लिए, और अपने इच्छाओं को या अपनी मनोकामनाओं को पूरा करने के लिए, इस वज़े से कभी-कभी आप कुछ ऐसे तरीके अ माना बन जाती है, तो रहू का यहाँ इस्तितोना अक्सर आपको अगर रहू अच्छे placement पे है, यानि साइन जो है वो अगर रहू का favorable है, तो निस्सिती यह रहू आपको बहुत कुछ दे सकता है, इसके साथ यह रहू मेजर रूप से आपके अंदर ऐसी ऐसी डिजायर इसके साथ रहू यहाँ इस्तित है, तो बहुत सारे अलग अलग प्रकार के जो field है, उनसे जुड़े हूए लोगों से आपके संपर्क रहेंगे, बहुत ही प्रभावसाली लोगों से ऐसा रहू आपको जोड़ कर रखता है, रहू के इस placement की वज़े से, आप अपने decision काफी quickly लेने वाले होंगे, और कभी-कभी तो आप बिना सोचे समझे भी कुछ decisions ले लेंगे, यहाँ रहू का इस्तित होना आपको आपके भाईयों से काफी सा support दिला सकता है, और लेकिन आप अपने भाईयों में सबसे ज़्यादा धनवान हो सकते हैं, या सबसे ज़्यादा पै और ज़्यादा तर आप अपने friends की साथ या अपने partner की साथ अधिक से अधिक समय बिता सकते हैं, लेकिन यहाँ रहू की placement अच्छा होना बहुत ही ज़्यादा ज़र्य हो जाएगा आपके लिए, इसके साथ रहू की साथ जो भी grab बैठा है, आपको उसके उपर भी हमेशा ध ज़्यादा एहम है, और क्या वास्त में आपको राहू की महादसा भी चल रही है साधी होने की पस्चाथ, यह भी देखना आपको बहुत important है, क्योंकि यहाँ इस्तित राहू आपके पास इतने सारे ideas collect करता है, आपको इतने सारे ideas दे देता है, जिससे आपको कभी-कभी यह confusion हो सकता है, कि आप कौन से idea पर properly वरक कर सकते हैं, तो यहाँ आप कभी भी अगर confusion में रहते हैं, तो यह आपके लिए एक बड़ी समस्या बन सकता है, और आप जल्दी से किसी पर भी trust ना करें, इसके साथ आपको partnership में हमेशा नुक्सान हो सकता है, दोखा हो सकता है, लेकिन आपके पास जैसे lottery वगरे है, सटा वगरे है, या share market वगरे से काफी ज़्यादा पैसा ऐसा राहू देता है, तो इन सब मामलों में आपको focus करके चलना चाहिए, जब भी आपका नुवामसा चार्ट में राहू 11-12 में इस्तित हो